देखिए यहाँ पे बटन है, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। Bandhan Bank एक ज़बरदस्त बैंक के बारे में फिर से एक रिव्यू देने जा रहा हूँ, क्योंकि मैंने कई उस पर वीडियोस बना चुके हैं, हर चाहे वो क्वार्टर का रिजल्ट आया हो, चाहे उसके पहले एक प्रेरणादायक मतलब इंस्पिरेशनल वीडियो बनाया था। तो Bandhan Bank, बहुत सारे मेरे नए सब्सक्राइबर भी जुड़े हैं इस बीच, और जो पुराने लोग हैं उन लोगों को भी अपडेट मिल जाएगा कि क्या चल रहा है इस बैंक में आखिर, क्योंकि बेहतरीन बैंक है। और बेहतरीन बैंक के बारे में बताने में मुझे थोड़ा सा गर्व इसलिए हो रहा है क्योंकि आने वाले समय में आप समझिए कि ज़बरदस्त रिटर्न मिलने वाला। ये बैंक तो मिलेगी नहीं आपको जिस भाव पे आज मिल रही है, या अगर आपको और नीचे की गिरावट मिले तो आप भर झोली भर लीजिएगा, मतलब जितने भी डीमेट अकाउंट में आप रख सकें। अगर नीचे के लेवल पे मिलता है, लो बनाया था इसने तीन सौ अड़सठ के आसपास, हाई बनाया था सात सौ इकतालीस, तो अभी हाई से काफ़ी नीचे है। दूसरी बात, बैंकों में देखिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से इन पे कुछ न्यूज़, जैसे आरबीआई की तरफ से ब्याज दर कटौती, रेपो रेट की वजह से इन पे ज़बरदस्त प्रेशर पड़ा और काफ़ी भाव टूटा, ये भी टूटा। सारी जिन पे व्यक्तिगत तौर पे बहुत मारा मारी चल रही है, सी एस बैंक की अभी बहुत हालत ख़राब है उनका जो एन पी ए को लेके। तो बेहतरीन जो रिटेल में सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त H D F C bank के बाद जो मैं ऐसा मानता हूँ कि एक समझदार बैंक है, Bandhan Bank लिमिटेड ही है, क्योंकि इनके जो सी ई ओ हैं, जो एम डी हैं, बहुत ज़मीन से जुड़े आदमी हैं, बहुत वो ज़ीरो आदमी थे, ज़ीरो से इतनी बड़ी बैंक खड़ी की है। और छोटे-छोटे माइक्रो फाइनेंस कंपनी उन्होंने खोली थी बंधन नाम से, उसको ठेले वालों को, सब्ज़ी वालों को, महिलाओं को, मज़दूरों को पैसे बांट बांट के आज उनकी इतने बड़े कस्टमर बेस है कि उनको गवर्नमेंट ने लाइसेंस दिया बैंक और इनको अप्रूव होगा। जबकि बड़ी-बड़ी जो कंपनियां थी, रिलायंस, टाटा, इन सबको नकारते हुए। सबसे बड़ी बात कि इनको मेट्रो सिटीज़ में जो आ, कस्टमर्स थे, कस्टमर बेस यहाँ पे नहीं था, तो उसके लिए इसने क्या किया था, गृह होम फाइनेंस, जिसकी ज़बरदस्त मेट्रो सिटीज़ में जैसे कि बॉम्बे जैसे शहर में और भी कई शहरों में जो उनके कस्टमर्स हैं हाउसिंग फाइनेंस, मॉर्गेज लोन के, वो कस्टमर्स जब इन्होंने अधिग्रहण कर लिया उस गृह होम फाइनेंस को, तो आज फाइनली एन सी एल टी की तरफ से इनको अप्रूवल मिल गया है कि ठीक है, आप जो है आ, उसका जो आपका रास्ता क्लियर है। तो H D F C bank की सब्सिडरी थी गृह होम फाइनेंस, और गृह होम फाइनेंस को उसने Bandhan Bank को दे दिया और बदले में उन्होंने पंद्रह परसेंट के आसपास होल्डिंग मांग ली। तो आप H D F C bank जैसी दिग्गज बैंक ने अगर Bandhan Bank पर भरोसा किया तो आप समझ सकते हैं कितनी ज़बरदस्त Bandhan Bank है। और लिस्ट कब हुई थी? सत्ताईस मार्च दो हज़ार अठारह को लिस्टेड सिंस। तो चलिए, आज का भाव है पाँच सौ तैंतीस रुपये। आज है तारीख चौबीस जून दो हज़ार उन्नीस, समय हो चुका है, मार्केट बंद है, छः बज रहे हैं शाम के। आज सोमवार है और आ, हाई और लो आपने देख ही लिया। मार्केट कैपिटल है तिरसठ हज़ार तीन सौ तेईस करोड़ का, एक ज़बरदस्त।
लार्ज कैप। और पी रेशियो 32.44, EPS है 16.36, प्राइस टू बुक है 5.69, डिलीवरी देखिए 60% के अबव है, आसपास है, और डिविडेंड पेइंग स्टॉक है। फाइनेंशियल भी देखेंगे और बेसिक चीज़ें मैंने बता दी हैं आपको। तो Bandhan Bank की जो न्यूज़ है, share price of Bandhan Bank, अब कितने शेयर्स किसको मिलेंगे जिन्होंने गृह होम फाइनेंस में शेयर्स लिए हुए हैं, जिनके पास गृह के शेयर्स हैं, गृह होम फाइनेंस के। अच्छा, वो भी बहुत ज़बरदस्त कंपनी, उसने बहुत अच्छे रिटर्न दिए हैं 10 सालों में। तो according to the share swap ratio is for every thousand shares of Gruh finance, जिसके पास 1000 गृह होम फाइनेंस के शेयर्स हैं उनको मिलेंगे Bandhan Bank के शेयर होल्डर्स will get पाँच सौ अड़सठ, five sixty eight shares of Bandhan Bank. तो उसी हिसाब से आपके पास अगर 100 हैं या 500 हैं तो इस रेशियो के हिसाब से आप इसको विभाजित कर सकते हैं और उसके बाद आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि जितने आपके पास शेयर्स हैं गृह होम फाइनेंस के कि आपको Bandhan Bank के कितने मिलेंगे। तो 1000 शेयर्स के अनुपात में यहाँ पे पाँच सौ अड़सठ शेयर्स मिल रहे हैं Bandhan Bank के। तो उस हिसाब से जिस, जितने भी आपके पास शेयर्स हैं आप उस हिसाब से आप गणित से निकाल सकते हैं। Share price of Bandhan Bank surged 3% intraday high as the lender received approval from National Company Law Tribunal NCLT for the merger with housing finance company Gruh Finance. तो ये न्यूज़ मैंने कहा आप लोगों को बता दूं, और बैंकों के अच्छे दिन तो खैर आते ही रहेंगे आने वाले समय में। सबसे बड़ी बात है कि जो बैंक में, आ, समस्याएं आती हैं उनका एनपीए बढ़ जाता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, मतलब जो लोग कॉरपोरेट को बड़ा बड़ा लोन दे देते हैं और वो लोग लेके भाग जाते हैं या जिनसे उनको उम्मीद नहीं रहती कि अब हमें वापस मिलने वाला है या नहीं है, तो वो बढ़ जाने की वजह से कंपनियों में जो उनके फ़ायदा नेट प्रॉफिट है वो डाउन हो जाता है। इस वजह से निवेशकों का भरोसा भी टूटता है। तो यस बैंक के आजकल, जबकि वो भी एक दिग्गज बैंक है, गुड क्वालिटी की बैंक, जिस प्रकार से इनकी ग्रोथ है, जिस प्रकार से इनका स्ट्रक्चर है, जिस प्रकार से इनका मैनेजमेंट है, तो मैनेजमेंट में तो कोई शक नहीं है। और यहाँ पे गुड क्वालिटी का है और financial trend of course it's very positive. और सबसे बड़ी बात की आइए हम इसके रिजल्ट्स भी अच्छे आए हैं। मार्च 18 से मार्च 19 में अगर हम कंपेयर करते हैं तो पैंतीस परसेंट की इनके यहाँ इंटरेस्ट अर्निंग है, यानी कि 1350 करोड़ की थी मार्च 18 में और मार्च 19 में हो गई 1832 करोड़ की, जो कि ज़बरदस्त है। और यहाँ पे एन पी ए भी देखिए, यहाँ पे हाँ ग्रॉस एन पी ए में थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है ईयर ऑन ईयर। और नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे इनको ज़बरदस्त, जहाँ तीन सौ सत्तासी करोड़ की थी मार्च 18 में, मार्च 19 में हो गई 650 करोड़ की, जो कि 67% से ज़्यादा, करीब करीब 68% के आसपास की अपसाइड है।
इसी तरीके से अगर हम लोग क्वार्टरली वाइज जाते हैं क्वार्टर फोर में, तो दिसंबर अठारह में जो इंटरेस्ट अर्निंग थी सोलह सौ उनचास करोड़ यानी 1650 करोड़ के आसपास, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई अठारह सौ बत्तीस करोड़, जो कि 11.10% की अपसाइड है, ज़बरदस्त। और एनपीए भी देखिए यहाँ पे इनका कम हुआ है, ग्रॉस एनपीए भी कम हुआ है और जो कि पॉजिटिव भी दिख रहा है। और नेट प्रॉफिट भी यहाँ इनका जहाँ दिसंबर अठारह में 331 करोड़ के आसपास था, वहीं 650 करोड़ यानी कि 96.48% डबल के करीब होने जा रहा है। तो ज़बरदस्त इनके रिजल्ट्स भी आए हैं और ये बैंक हाथ में आने वाले नहीं। ये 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 मत देखिए कि पाँच सौ चौंतीस रुपये का ये प्राइस स्टॉक प्राइस है, it doesn't matter. Company की जो वर्थ है, कंपनी की जो वैल्यूएशन है, कंपनी जिस हिसाब से कमा रही है, कंपनी के जिस हिसाब से रिजल्ट्स आ रहे हैं, देखिए नेट प्रॉफिट सब कुछ देने लेने के बाद कितना ज़बरदस्त हो गया क्वार्टरली में, ईयर ऑन ईयर भी ज़बरदस्त है। तो इस तरीके से हम किसी कंपनी को वैल्यूएशन करते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर हम आते हैं तो मेजोरिटी आपको पता ही कि आरबीआई की तरफ से इनको एक निर्देश दिया गया था कि आप 40 परसेंट के आसपास ही होल्डिंग रख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। कई सारे बैंकों को निर्देश होता है। तो इसी होल्डिंग को कम करने की वजह से इनको जो है गृह होम फाइनेंस को अधिग्रहण करना पड़ा, क्योंकि इनकी ब्रांचेस एक्सपेंशन में आरबीआई ने बैन लगा दिया था। तो अब यहाँ पे होल्डिंग में कमी ऑफकोर्स दिखेगी, एचडीएफसी की भी कुछ होल्डिंग यहाँ पे आ जाएगी। और mutual funds की सत्रह स्कीम्स हैं और एफ आई आईज़ हैं एक सौ सत्रह, यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने ज़बरदस्त खरीदारी कर रखी है और इंक्रीज़ की हुई है अपनी होल्डिंग यहाँ पे 0.46 परसेंट की इस क्वार्टर में, दिसंबर अठारह से मार्च उन्नीस में। तो स्पष्ट है कि एक बेहतरीन बैंक है, ज़बरदस्त बैंक है, आने वाले आपको लंबे समय में आपको तगड़ा माल बना के देगी। ये तो आप लिख के डायरी में लिख लीजिए, कागज़ और पेन में नोट कर लीजिए आज की डेट और तारीख में। और गिरावट भी आ सकती है क्योंकि बैंकों की अभी दशा थोड़ी सी माली हालत, सारे बैंकों बैंक सेक्टर पे दबाव पड़ रहा है, बजट भी आने वाला है तो उसका भी प्रभाव पड़ेगा। तो इस तरीके से अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको ऐसी दिग्गज बैंकों में, अगर कहीं एचडीएफसी भी थोड़ा सा कम मिल जाए तो उसको भी ले लें। तो इस तरीके से मैं इस बैंक को मानता हूँ। रिटेल बैंकिंग देखिए 86 परसेंट और होलसेल बैंकिंग मात्र दो दो ढाई परसेंट के आसपास है, जबकि ट्रेजरी से एफडी वगैरह से जो भी इनकी आय है रखते हैं पैसे, उससे इंटरेस्ट जो कमाते हैं। लेकिन रिटेल बैंकिंग में क्या होता है कि आपने हज़ार लोगों को दो दो लाख रुपए बांट दिए, चलो दस लोगों ने नहीं पैसा पे किया तो नौ सौ नब्बे लोगों ने तो पे किया। लेकिन कॉरपोरेट बैंकिंग में क्या होता है, होलसेल बैंकिंग में मान लीजिए आपकी टॉप सेगमेंट में होलसेल बैंकिंग होती, जो अदर बैंक्स के जिनके एनपीएस बढ़े हुए हैं, तो यहाँ पे दिक्कत आ जाती है कि मान लीजिए किसी को आपने दस हज़ार करोड़ दे दिया और लेके भाग गया तो बड़ी मुसीबत हो जाती है, तो एनपीए बढ़ जाता है, उनको अपने रिजल्ट्स में लॉस दिखाना पड़ता है। तो इस तरीके से आज एक बेहतरीन बैंक के बारे में मैंने फिर से आपको अपडेट किया है, जागरूक किया है। किसी भी समय गिरावट में अच्छा और नीचे के लेवल मिलता है तो आप भरने से चूके ना, लेकिन लंबे समय के लिए, बिल्कुल नहीं कि दो चार महीने या एक क्वार्टर दो क्वार्टर। रिजल्ट्स आपको दिखाई दिए मैंने, पाँच से दस साल पंद्रह साल ज़बरदस्त डिविडेंड बोनस वगैरह भविष्य में देगी, ऐसी उम्मीद है। Thank you for watching this video friends.